वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, आज के इस छोटे से वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पशुपालन के बारे में। ये वीडियो आपके वन डे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। Geography का ये टॉपिक रहेगा। लास्ट वीडियो में हमने प्रमुख खाद्यान्न फसलों के बारे में पढ़ा था और रबी की फसल, खरीफ की फसल, नकदी फसलें या फिर जायद फसलों के बारे में जाना था। एक एक करके सारी फसलों के बारे में पढ़ा था। आज हम पशुपालन से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पशुपालन कहते किसको हैं, तो दूध, मांस, ऊन, चमड़ा आदि पशु उत्पादों को प्राप्त करना और कृषि कार्य तथा माल परिवहन के लिए पशुओं को पालतू बनाने की क्रिया को पशुपालन कहते हैं। पशुओं का पालन किया जाता है क्यों? क्योंकि उनसे आपकी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। दूध की प्राप्ति होती है गाय से, मांस की प्राप्ति होती है पशुओं से, ठीक है। कुछ, बहुत सारे लोग मांसाहारी होते हैं, वो मांस कहाँ से? पशुओं से प्राप्त करते हैं, तो उसके लिए पशुओं को पालते हैं। भेड़ आदि से ऊन मिलता है, ऊन से स्वेटर बनते हैं, कपड़े बनते हैं, तो उसके लिए हम पशुओं को पालते हैं। चमड़ा मिलता है, चमड़े से कितने सारे सामान बनते हैं, पर्स बनते हैं, बेल्ट बनते हैं, उसके साथ ही और भी कई सारी चीज़ें बनती हैं। तो इसके लिए हमारी कुछ आवश्यकताएं हैं, उनके लिए हम पशुओं का पालन करते हैं। जीविकोपार्जन के साधन भी बन जाते हैं ये। तो ये प्रक्रिया जो है ये पशुपालन कहलाती है, ठीक है। भारत में गाय बैल की मुख्यतः दो प्रकार की नस्लें पाई जाती हैं और ये नस्लें एग्जाम में पूछी गई हैं। जैसे आपसे पूछ लेंगे निम्नलिखित दी गई नस्लों में से कौन सी गाय की नस्ल नहीं है, कौन सी भैंस की नस्ल नहीं है, या फिर टेबल के फॉर्म में दे देंगे। तो आइए इनके बारे में पढ़ते हैं। दो प्रकार की नस्लें भारत में पाई जाती हैं, एक तो होती हैं दुधारू नस्लें और एक होती हैं भारवाही नस्लें। दुधारू नस्लें, इस नस्ल की गाय अधिक दूध तो देती ही हैं, परंतु बैल कृषि कार्य और भार वाहन के लिए अच्छे नहीं होते। मतलब इस नस्ल की जो दुधारू नस्ल की गायें होंगी वो अच्छा खासा दूध देंगी, लेकिन भार वाहन के लिए अच्छी नहीं होंगी। इसमें गिर, साहीवाल, सिंधी, देवनी, थार परकर ये आदि प्रमुख नस्लें हैं। एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है, इसलिए याद रखना है। गिर है, साहीवाल है, सिंधी है, देवनी है, थार परकर है, ये सब दुधारू नस्लों की गाय के, दुधारू नस्लों से संबंधित गाय और बैल हैं। इसके बाद एक अन्य नस्ल होती है भारवाही नस्ल। इनमें कौन-कौन आएगा? इसमें नागौरी, मालवी, हल्लीकर, कंगियाम, किल्लारी, पोम्बार, सीरी, ये प्रमुख नस्लें हैं। भारवाही नस्लें यानी इनके ऊपर भार वाहन के लिए इनका काम, मतलब इनका प्रयोग किया जा सकता है, उसके लिए अच्छी नस्ल मानी जा सकती हैं।
इसके बाद अगला तथ्य है, देश की सबसे अच्छी देसी नस्ल की गायें राजस्थान में पाई जाती हैं। राजस्थान में मिलने वाली गायों की जो नस्ल है वो थारपरकर है, राठी है, कांकरेज है, साहीवाल है, लाल सिंधी, गिर, नागौरी, हरियाणवी, मालवी और मेवाती। मालवी, मेवाती, हरियाणवी याद रखना है, ये गायों की नस्लों के नाम है और ये राजस्थान में पाई जाती हैं। और देश की सबसे अच्छी जो देसी नस्ल हैं वो राजस्थान में ही मिलती हैं। साहीवाही गा जो साहीवाल गाय जो है इसकी प्रजाति मुख्य रूप से पाकिस्तान के सिंध प्रांत में पाई जाती है। इसके दुग्ध देने की क्षमता काफ़ी अधिक होती है। गंगा तीरी उत्तर प्रदेश में मुख्य रूप से पाई जाती है, जिसकी दुग्ध देने की क्षमता काफ़ी कम होती है। तो उत्तर प्रदेश की गायों को क्या कहते हैं? गंगा तीरी। भारत में सर्वाधिक दुग्ध देने वाली गाय कौन सी, सबसे ज़्यादा दुग्ध देने वाली बकरी कौन सी है? जमुना पारी। जमुना पारी एक बकरी की नस्ल है, याद रखना है, एग्जाम में ये पूछ चुके हैं। यह मांस और दुग्ध दोनों ही दृष्टिकोण से अच्छी मानी जाती है। इससे प्रतिदिन दो दशमलव पाँच से तीन किलोग्राम तक दूध का उत्पादन लिया जा सकता है। तो अच्छा खासा ये दूध देती है बकरी। भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत कब हुई? श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। हरित क्रांति जैसे खाद्यान्न उत्पादन या फिर गेहूं उत्पादन से संबंधित है, ऐसे ही श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। इसकी शुरुआत 1970 में ऑपरेशन फ्लड वन योजना से शुरू हुई थी। भारत में श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन को। कई बार एग्जाम में पूछ चुके हैं। श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है, ये पहले ही बता दिया। दुग्ध उत्पादन में वृद्धि लाने के लिए ऑपरेशन फ्लड प्रारंभ किया गया था। इसका पहला चरण 1970 से 1980 तक था, दूसरा चरण 1981 से 85 तक था और तीसरा चरण 1985 से चौरानवे तक था। तो तीन चरण इसके चले। भारतीय डेयरी निगम की स्थापना आनंद गुजरात में 1970 में की गई। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये पूछ चुके हैं, जिनका उद्देश्य ऑपरेशन फ्लड योजना को सफल बनाना था। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई? 1965 में हुई, इसके पहले हो चुकी थी। नेशनल डेयरी विकास बोर्ड और भारतीय डेयरी निगम के सूत्रधार डॉक्टर वर्गीस कुरियन ही थे, जो श्वेत क्रांति के जनक है। राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान कहाँ पर है? करनाल, हरियाणा में स्थित है। इसे उन्नीस सौ नवासी में डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा भी दिया गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो कि हमने श्वेत क्रांति से संबंधित, दुग्ध उत्पादन से संबंधित कुछ शोध संस्थान देखे और पशुपालन से संबंधित कुछ तथ्यों को देखा। ये फैक्ट अक्सर एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए आज इनको हमने कवर कराया। और इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। Thank you for watching this video.